अनुपातिक कर प्रणाली यानी कि Proportional Tax System को अगर हम देखें तो यहाँ पर होगा, इसके तहत पूरी आय यानी कि पूरी आय पर सभी को समान दर से क्या होता है, कर अदा करना पड़ता है। इस प्रणाली में आय बढ़ने पर कर की राशि में बढ़ोतरी होती है, लेकिन कर का जो प्रतिशत होता है वह हमेशा एक सा ही बना रहता है। इसका मतलब ये हुआ कि आप कहेंगे कि अनुपातिक कर प्रणाली कैसा हो गया। अनुपातिक कर प्रणाली ये है कि भाई साहब आप मान लीजिए दस लाख कमाते हैं तो दस लाख सरकार ने कर दिया कि सबको दस दस परसेंट टैक्स देना है। दस लाख कमा रहे हैं ना, मतलब एक लाख कमा रहे हैं तो आपको दस परसेंट देना है। एक लाख का दस परसेंट कितना हो गया, एक लाख का दस परसेंट जो है वो हो गया आपका दस हज़ार रुपये। एक लाख का दस परसेंट कितना हो गया, दस हज़ार रुपये। इसके बाद मान लीजिए आप दो लाख रुपए कमाते हैं तो दो लाख का दस परसेंट कितना हो गया आपका, हो गया बीस हज़ार रुपये। आप दस लाख रुपए कमाते हैं तो कितना हो गया आपका एक लाख रुपया। तो इस तरह से इसमें क्या होता है, राशि में बढ़ोतरी होती है, लेकिन जो प्रतिशत वो होता है वह हमेशा एक सा ही बना रहता है। और इससे क्या होती है, क्योंकि आपने ज़्यादा रुपया कमाया तो ज़्यादा रुपया आपको देना पड़ेगा, मतलब परसेंटेज उतना ही रहेगा लेकिन पैसे तो बढ़ जाएंगे ना, समझ रहे ना बात को। चलिए चौथा देखते हैं अधोगामी कर प्रणाली। इसमें क्या होता है, एक सीमा तक आय पर क्या होता है, टैक्स में बढ़ोतरी होती है, लेकिन उसके बाद उससे ऊपर कितनी भी आय हो जाए कर की जो दर होती है वह हमेशा समान ही रहती है, जो कि भारत में इस तरह की कर प्रणाली अपनाई जाती है। तो आइए समझते हैं मैंने क्या बताया। अधोगामी कर प्रणाली, इसमें एक सीमा तक ही टैक्स में बढ़ोतरी होती है, लेकिन इसके बाद जब आप आगे बढ़ेंगे या कहें कर जितनी भी आय करेंगे आपको क्या होगा, टैक्स उतना ही देना पड़ेगा, मतलब टैक्स उतना नहीं देना पड़ेगा, यानी कि जो परसेंटेज है वो समान ही रहेगा। जैसे कि आप मान लीजिए यहाँ पर जो भारत में अपनाई गई, जैसे ढाई लाख तक आपको कोई भी कर नहीं देना पड़ेगा, यानी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। उसके बाद ढाई लाख से ऊपर बढ़ेंगे तो दो ढाई लाख एक रुपया, ठीक है, ढाई लाख प्लस एक रुपया जैसे ही आपका ऊपर होगा वैसे ही आपको कितना देना पड़ेगा, वैसे ही आपको पाँच परसेंट देना पड़ेगा। तो ढाई से तीन लाख तक क्या है, आपको पाँच परसेंट देना पड़ेगा। जैसे तीन लाख से ऊपर जाएंगे, तीन लाख से पाँच लाख तक पर क्या होगा, आपको पाँच परसेंट देना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर और आगे बढ़ेंगे, पाँच लाख से दस लाख तक तो क्या होगा, बीस लाख, वो बीस परसेंट देना पड़ेगा। इसके बाद दस परसेंट से जितना भी दस लाख से ऊपर आप जितना भी कमाते हैं आपको कितना देना पड़ेगा, चाहे दस करोड़ लाख कमाए, चाहे दस करोड़ कमाए, चाहे दस सौ हज़ार करोड़ कमाए, चाहे कितना भी कमाए, लेकिन आपको कितना देना होगा, सिर्फ और सिर्फ तीस परसेंट ही देना होगा। जैसे कि भारत में मैंने क्या बताया, दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस के बजट में जो टैक्स सिस्टम है वो इस तरह से अपनाया गया है कि ढाई लाख तक कोई भी कर नहीं देना है, ढाई लाख से तीन लाख तक आपको क्या देना है, ढाई लाख से ऊपर और तीन लाख तक क्या देना है, आपको पाँच परसेंट देना है। इसके बाद तीन लाख से ऊपर और पाँच लाख तक पर क्या देना है, पाँच परसेंट टैक्स देना है। इस तरह से ये कर प्रणाली अपनाई गई है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखते हैं कुछ कर सुधार से संबंधित कुछ समितियां थी, उनको एक दो का मैं नाम बता देता हूँ। यहाँ पर चेलैया समिति जो थी उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाई गई थी, जो कर सुधार से संबंधित थी। केलकर समिति आपकी दो हज़ार दो में कर सुधार से संबंधित थी। एम के गुप्ता समिति अप्रैल दो हज़ार बारह में बनाई गई थी, इसके कर सुधार से संबंधित ही है समिति।